ओके दोस्तों, how to learn coding. Well, आपके मन में भी ये सवाल कभी ना कभी ज़रूर आया होगा अगर आपके coding में इंटरेस्ट हो, आपने कभी coding के वीडियोस देखे हो, कहीं पे सुना हो, हैकर के बारे में सुना हो, एप्लीकेशन बनाने के बारे में सुना हो, तो आपके मन में भी ख्याल होगा यार ये एप्लीकेशन बनते कैसे है, वेबसाइट कैसे बनती है, ये coding करते कैसे है। वेल, अगर दोस्तों आप एक स्टूडेंट हो, 6th class से लेकर 12th class तक पढ़ रहे हो, तो I think मेरे ख्याल से ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। आज इस video में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से दोस्तों आप अपने coding की शुरुआत कर सकते हैं, किस तरह से आप coding सीख सकते हैं। अब दोस्तों आप सभी लोगों को पता होगा कि गवर्नमेंट के दोस्तों न्यू एजुकेशन पॉलिसी में अब 6th class से स्टूडेंट्स को दोस्तों coding सिखाया जा रहा है। और ये चीज़ सुन के मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हुआ और थोड़ा सा सैड भी हुआ कि यार मेरे टाइम पर ये चीज़ क्यों नहीं था। जी हाँ, मुझे पर्सनली coding काफ़ी ज़्यादा पसंद थी, I think अभी भी है। सो I thought कि यार चलो आप लोगों के साथ कुछ चीज़ें शेयर करता हूँ, क्योंकि दोस्तों जो मेरा बैकग्राउंड है वो भी coding का है, जो मैंने पढ़ाई की थी वो भी coding सॉफ्टवेयर के ऊपर ही था, और मैंने अपने चैनल पे इतने सारे coding के वीडियोज़ भी बना दिए हैं और उस पर मिलियन व्यूज़ है, लाखों लाइक्स है। तो I thought कि यार बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अभी भी coding सीखने में इंटरेस्ट है, स्पेशली दोस्तों स्टूडेंट्स भी कई सारे लोग हैं जो मुझे देखते हैं, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो मैंने सोचा चलो बनाता हूँ और कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करता हूँ कि किस तरह से आप coding में अपना इंटरेस्ट बना सकते हो और किस तरह से coding सीख सकते हो आगे जाके। वेल, दोस्तों स्टार्टिंग में अगर आप 6th class में हो या फिर 7th class में हो, तो अगर स्टार्टिंग में आप coding सीखने की कोशिश करोगे तो शायद आपको ये थोड़ा सा मुश्किल लगेगा, डिफिकल्ट लगेगा। हालांकि मुझे भी पता है कि स्टार्टिंग में दोस्तों आपको बहुत ही बेसिक चीज़ें सिखाई जाएंगी यहाँ पर coding के बारे में, जैसे कि टैग क्या होते हैं, इन टैग का क्या यूज़ है, और छोटी मोटी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। तो, तो coding क्या चीज़ है, एक ऐसी चीज़ है जो अगर आपको समझ आ गई ना तो आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग लगेगा। अगर आपको समझ नहीं आती तो शायद आपके सर से ऊपर जाएगा और आपको आइडिया भी नहीं होगा यार क्या चीज़ है, मेरे को बिल्कुल समझ में नहीं आता। जब मैं कॉलेज की पढ़ाई कर रहा था तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे जिनको coding में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं था, फिर भी उन्होंने पता नहीं वो सब्जेक्ट क्यों चुना और उनको कुछ समझ ही नहीं आता था। तो यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपको आगे जाके कुछ ऐसा एप्लीकेशन डेवलप करना है, सॉफ्टवेयर बनाना है, हैकिंग में इंटरेस्ट है, computer की फील्ड में जाना है, IT field में जाना है, आगे जाके सॉफ्टवेयर इंजीनियर आपको बनना है, तो डेफिनेटली आपको जो school में पढ़ाया जाएगा 6th class से दोस्तों ये coding आपको डेफिनेटली इस पर फोकस करना चाहिए। और जो भी चीज़ें आपको सिखाई जाएंगी, चाहे 6, 7, 8, 9, 10th, 11th, 12th कोई से भी क्लास में हो, तो उन सारी चीज़ों को आपको अच्छे से पढ़ना है, यहाँ पर समझना है एक एक चीज़ों को, छोटी छोटी चीज़ों को। coding देखो दोस्तों, समझ में आए तो बहुत आसान है, अगर समझ में नहीं आए तो बहुत ही मुश्किल है। यस, ये मेरा experience से कह रहा हूँ, जितना भी मैंने coding सीखा है। एंड स्टार्टिंग से मैंने coding को दोस्तों बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ों से लिया, मतलब मुझे सीरियसली इंटरेस्ट था। हालांकि दोस्तों जब मैं school में पढ़ता था तब उस वक्त दोस्तों हमारे सब्जेक्ट में कोई भी coding का सब्जेक्ट नहीं था। जो coding या फिर कह लो जो सॉफ्टवेयर के बारे में हमें पढ़ने को मिला वो डायरेक्टली दोस्तों कॉलेज में पढ़ने को मिला। लेकिन दोस्तों अगर आप स्टूडेंट हो, 6 से 12th class में पढ़ रहे हो, तो अभी आपके पास बहुत ही अच्छा यहाँ पर आपके साथ एक चांस है, एक एक अपॉर्चुनिटी है जो आप अभी ले सकते हो। यस, और ये अपॉर्चुनिटी को आपको बिल्कुल गंवाना नहीं चाहिए। और coding में मतलब बहुत इंटरेस्ट, एक बहुत एक तरीके से सोच लो इसे अपना फेवरेट सब्जेक्ट बना लोगे अगर आपको सीरियसली coding में इंटरेस्ट है। अगर नहीं है तो प्लीज़ इसे स्किप कर देना। अगर आपको थोड़ा सा भी इंटरेस्ट है, आपको आगे आईटी फील्ड में अपना करियर बनाना है, computer, लैपटॉप या फिर ये सारी चीज़ों में आपको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, तो मैं कहूँगा कि प्लीज़ इसे थोड़ा सा सीरियसली ले लेना। 6th क्लास से आप समझ रहे हो, हालांकि सिक्स सेवन क्लास में आप जो कुछ भी पढ़ रहे हो उसे थोड़ा सा लाइट ले सकते हो, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि आपको भैया बहुत ही सीरियस दिखाना उस पर। आपको स्टार्टिंग में बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें सिखाई जाएंगी जो बहुत ही बेसिक होंगी, विच इज़ ओके, लेकिन वो चीज़ आगे जाके आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे। यस, अगर आपको स्टार्टिंग के थोड़े से जो बेसिक्स चीज़ें हैं कि coding कैसे काम करता है, टैग्स क्या होते हैं, इनका क्या यूज़ है, अगर ये चीज़ आपको आ गई ना तो उसके बाद आपका दोस्तों एक कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाएगा, आपका इंटरेस्ट बिल्ड हो जाएगा coding में, और आप धीरे धीरे अपने आप ही सीखने लगोगे। और ज़रूरी नहीं है कि आपको school में ये पढ़ाया जा रहा है तो सिर्फ आप यही चीज़ पे पढ़ो, नहीं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। अगर आपको इंटरेस्ट है तो internet पूरा पड़ा हुआ है दोस्तों, internet में आप सर्च करो, उसके आगे की चीज़ें सीखो, आगे की चीज़ें पढ़ाई करो। मतलब जब खुद के सीखने की इच्छा होती है ना तो आगे दरवाजे दोस्तों अपने आप खुल जाते हैं। तो वो चीज़ अगर आप सीखने में रियली इंटरेस्टेड हो coding में, तो भैया internet पे आओ, बुक्स खरीदो प्रोग्रामिंग की, जो सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हो, html हो गया, css हो गया, या फिर तो वो चीज़ की बुक खरीदो, वहाँ पे आपको और भी चीज़ें और अच्छे तरीके से बताई जाएंगी, एडवांस में बताई जाएंगी, तो वो चीज़ आप खुद सीख सकते हो। अब अगर आपको coding सीखना है तो दोस्तों देखो, coding को मैं सिर्फ एक ही टिप्स बोलना चाहूँगा, एक ही टिप्स दूंगा। coding अगर आपको सीखना है तो coding को कभी भी रट्टा मत मारना। जैसे I know अगर आप 6th क्लास में आपको सिखाया जाएगा, 7th क्लास में सिखाया जाएगा, तो मोस्टली सभी studetns इसे रट्टा मारने की कोशिश करेंगे और इस टाइम पे सभी लोग रट्टा ही मारते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। बट रट्टा मारो ठीक है, बट उसे समझो कि वो चीज़ क्या है, उसका क्या यूज़ है, और हो सके तो प्रैक्टिकल करके देखो, क्योंकि coding is all about practical. अगर आप सिर्फ थ्योरी पढ़ रहे हो, प्रैक्टिकल नहीं कर रहे हो, तो उसका कोई यूज़ नहीं है, आपको बिल्कुल समझ नहीं आएगा coding. तो कोशिश करें जो भी चीज़ आप हल्का सा एक टैग पढ़ रहे हो, उस टैग को बोलो कि मैम को या फिर आप, आपका जो भी टीचर है उसको बोलो कि इसे कैसे इंप्लीमेंट करना है, इसका क्या यूज़ है। तो उस हर एक छोटी छोटी चीज़ों को अगर आप समझोगे तो डेफिनेटली दोस्तों आपको coding बहुत अच्छे से समझ आने वाला है। लेकिन अगर आप रट्टे मार के चलोगे, पूरा 6th से लेकर 12th क्लास तक आपको जितना भी सिर्फ coding सिखा जा रहा है, सिर्फ उसमें रट्टे मारोगे, ये हिस्ट्री की तरह या फिर दूसरी चीज़ों की तरह, Hindi की तरह, तो आई डोंट थिंक सो आप coding सीख पाओगे। तो उसको समझो, उसके बेसिक्स को समझो। तो अगर दोस्तों आपको coding सीखनी है तो देखो, अगर आपको ए भी नहीं आता coding का, इट्स ओके. मैंने इसके ऊपर एक video बना रखा है, मैंने आपको c language सिखा रखा है, फुल बिगिनर Tutorial है। अगर आपको ए भी नहीं आता तो आप उस वीडियो को जाके देखो, c language में मैंने आपको सिखाया कि coding कैसे करते हैं। इसके अलावा एक और है H T M L and C S S, उसमें भी मैंने आपको बताया है कि किस तरह से आप H T M L and C S S सीख सकते हो। बहुत ही बेसिक तरीके से, आपको ए भी नहीं पता coding का, फिर भी आप सीख सकते हो। तो दोनों का जो वीडियो का लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन पार्ट में दे दूंगा, आप वहाँ पे जाके देख सकते हो। तो बस दोस्तों मैं इतना ही कहूँगा कि coding को रट्टा मत मानना, समझना, अपने दिल में बसा लेना। गारंटी देता हूँ आप फुली सीख जाओगे तो एप्लीकेशन को यूँ क्रिएट कर दोगे, आने वाले समय में वेबसाइट चुटकियों में क्रिएट कर दोगे। यस, तो बस इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, share karna चाहता था क्योंकि मुझे coding बहुत ज़्यादा पसंद है एंड I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ हेल्पफुल ज़रूर रहेगा। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक share करना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। तो बस मिलता हूं दोस्तों मैं आप लोगों के साथ एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।